Ejoty education now on YouTube, the new era education, शिक्षा का नया युग। Ejoty Education की होने वाली सभी क्लासेस अब यूट्यूब पर बिल्कुल लाइव रहेंगी और ये सभी के लिए बिल्कुल फ्री है। इसके लिए आपको कोई भी पे नहीं करना है। और आज से हम Foundation batch अपना शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा इंट्रो मेरे बारे में। Name Deepanshu Verma, locality Meerut, subject competitive math and English. Schools में जो मेरा सब्जेक्ट है वो English रहा है और इंस्टीट्यूट में मैं कॉम्पिटिटिव मैथ पढ़ाता हूँ। टीचिंग में जो मेरा अनुभव है वो सात साल का रहा है और भारत के तीन राज्यों में अभी तक पढ़ा चुका हूँ, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। तो आज से हम Foundation batch अपना शुरू करने जा रहे हैं और शुरू करने से पहले मैं आपसे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि किसी भी कार्य की शुरुआत सबसे अहम भाग होता है हमारी सफलता का, क्योंकि बहुत से लोग जीवन में शुरुआत ही नहीं करते। आज आप इस बैच में जिस विश्वास के साथ आप आए हो, Foundation batch को ख़त्म करने तक उस विश्वास को हम बहुत ज़्यादा आपको बढ़ाकर वापस करेंगे, क्योंकि आज से जो हम पढ़ने जा रहे हैं ना, ये बिल्कुल अलग होगा, ये बहुत सरल होगा। इसमें मैं आपको बहुत सी चीज़ नहीं बताऊंगा और साथ ही साथ आप जो English जानते हैं लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते, उस सब पे भी हम बात करेंगे। एक उदाहरण से मैं आपको बताना चाहूँगा कि शुरुआत कितनी महत्वपूर्ण होती है। आप एक चीज़ सपोज कीजिएगा, एक व्यक्ति है ए, ये ए व्यक्ति जो है कन्याकुमारी जाना चाहता है, कन्याकुमारी जाना चाहता है कश्मीर से। ये कश्मीर से कन्याकुमारी जाना चाहता है और ये तीन साल से चाहता है कश्मीर से कन्याकुमारी जाना। तीन साल से कन्याकुमारी जाना चाहता है और कश्मीर से कन्याकुमारी की दूरी बहुत ज़्यादा होती है, ये सबको पता है। तीन साल से चाहता है तो सिर्फ ये चाह ही रहा है, ये वहाँ नहीं पहुँचा है। लेकिन सपोज कीजिए आज इसने शुरुआत कर दी, तो अब क्या है, आपको भी पता है कि अब ये कभी ना कभी बहुत जल्द पहुंच ही जाएगा, क्योंकि आज इसने शुरुआत कर दी और आज से ये अपने घर से निकल गया है कन्याकुमारी के लिए, कश्मीर से कन्याकुमारी के लिए आज ये अपने घर से निकल गया है। तो इसके जो पास वाले भी हैं वो भी कह रहे हैं कि ये जो है तीन महीने बाद वहाँ पहुँच जाएगा। तो मेरा कहने का माध्यम सिर्फ यही है, किसी भी चीज़ की शुरुआत बहुत महत्वपूर्ण होती है और आपने जो शुरुआत की है उस शुरुआत को Foundation batch से लेके हम एडवांस बैच, उन्नति बैच तक हम जाने वाले हैं। और इस बैच के बाद अंग्रेजी के एक बहुत अच्छे आप वक्ता बन चुके होंगे और इसके बाद आप अपनी ज्ञान को, अंग्रेजी भाषा के ज्ञान को साझा कर सकते हैं और जीवन में उसके लाभ ले सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। लेकिन उससे पहले अब जो है प्रत्येक चीज़ को बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि जो एक वक्ता होता है ना, उसको सबसे पहले एक अच्छा श्रोता बनना पड़ता है। जो एक अच्छा वक्ता होता है उसे सबसे पहले एक अच्छा श्रोता बनना पड़ता है। डोंट थिंक अबाउट ग्रामर, ये मैं आपको दूसरी बार बता रहा हूँ कि अभी शुरुआत में आप व्याकरण के बारे में मत सोचिएगा कि हम व्याकरण की अकॉर्डिंग सही बना रहे हैं नहीं। बोलना एक अलग चीज़ है, वो हम आगे मैं आपको डिस्कस करूँगा कि बोलते कैसे हैं। बोलना व्याकरण से अलग क्यों है। कम रेगुलर, अब आप बिल्कुल डेली आइएगा, दिन प्रतिदिन प्रत्येक दिन आपको इसकी क्लास मिलती रहेंगी। हालांकि मैं अपने कहे अनुसार तीन दिन लेट हो गया हूँ। देखो किसी कारण से मैं इसलिए लेट हो गया हूँ क्योंकि मैं थोड़ा क्या है अकेला पड़ गया हूँ। इस सबको मैं एकदम से ऑफलाइन से जो ऑनलाइन में ट्रांसफ़र ये किया हूँ तो काफ़ी चीज़ मेरे समझ में से बाहर थी, लेकिन उसके बावजूद भी मैं अपने कहे के अनुसार अब इसकी जो क्लासेस हैं वो मैं बिल्कुल आपको डेली दूंगा, क्योंकि मैंने वो सब मैनेज कर लिया है, जिसकी वजह से ये पहली क्लास लेट हुई। Follow me as I say, आप बिल्कुल वैसा करना जैसा मैं कहता हूँ, क्योंकि मैं आपसे बहुत कम समय में बहुत ही छोटी चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा आपको बोलना सिखा दूंगा और अंग्रेजी में किसी तरह की आपको दिक्कत नहीं होगी। मैं उस विश्वास के साथ कह रहा हूँ जिस विश्वास से मैंने बहुत से बच्चों को English सिखाई है और उन्होंने सीखी भी है। मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जो मेरे सबसे ज़्यादा अच्छे जो बच्चे रहे हैं, अच्छे student, अच्छे विद्यार्थी, अच्छे बच्चे जिन्होंने बहुत ही कम, मैं कहूँगा डेढ़ या दो महीने में एक बहुत ही अच्छी फ्लुएंसी वाली English उन्होंने सीख ली है। और आज वो मुझसे बात करते हैं तो मुझे लगता ही नहीं है कि ये एक या दो महीने का ज्ञान है। तो मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट और बहुत ही कम शब्दों में बहुत ज़्यादा आपको सिखा दूंगा। तो आप जैसा मैं कहता हूँ ऐसा कीजिए और मेरे अनुभव पर आप विश्वास कीजिए, क्योंकि विश्वास बहुत ज़रूरी है। आप जिस विश्वास के साथ आए हो उसी विश्वास के साथ मैं आज की क्लास को शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपसे, आपने ये जो है हमारा सिलेबस, पहले सप्ताह हम क्या-क्या पढ़ेंगे ये हमारा सिलेबस है। और सिलेबस पे बेस्ड मैं आपको एक वीडियो पहले से ही दे चुका हूँ जिसमें मैंने पूरा सिलेबस डिस्कस किया हुआ है, किस तरह से हम Foundation batch कवर करेंगे, Foundation batch में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, पूरा रोड मैप, पूरी स्ट्रेटेजी आपको मैं उस वीडियो में दे दिया है। फिर भी मैं आपको एक मोटे-मोटे तौर पर बता दूंगा कि पहले सप्ताह में हम English speaking के बेसिक्स, पहले सप्ताह के बाद ही आपको एक अलग ही तरह की फीलिंग आएगी English को लेकर, क्योंकि पहला ही सप्ताह जो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण सप्ताहों में से एक इसलिए है क्योंकि पहले सप्ताह में आपको मैं English के बेसिक्स बताने वाला हूँ। इस सप्ताह के बाद आपको काफ़ी कुछ नया सीखने के लिए मिलेगा। और पहले सप्ताह को आप छोड़िए, आज की क्लास को आप बिल्कुल अंत तक देखिए और इस क्लास में ही आपको मैं कुछ ऐसी चीज़ बता दूंगा कि आप कम से कम, कम से कम एक दो हज़ार सेंटेंस आज ही बना सकते हो उस फॉर्मूले पे, उस नियम पे आज आप ही बहुत ज़्यादा सेंटेंस बना सकते हो। तो आज की जो क्लास है हमारी Foundation batch class first, आज जो है हमारी क्लास फर्स्ट है, ये सीधी नहीं खींच रही है, ये कट रहा है, पता नहीं क्यों कट रहा है। अब ये शायद सीधी है, है ना। तो देखिए आप एक छोटी सी लर्निंग इसमें भी है कि तीन बार में तो ये सीधी लाइन खींची है, तो अंग्रेजी बोलना आप पे आ जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। क्योंकि अंग्रेजी जो है देखो हर कोई अंग्रेजी जानता है। आप मुझे ऐसा एक भी व्यक्ति नहीं दिखा सकते जो अंग्रेजी ना बोलता हो। आप किसी को भी देख लोगे, आपकी नज़र में अगर कोई अशिक्षित भी है, है ना, हालांकि हर किसी के पास अपनी एक अलग शिक्षा होती है, आप किसी को भी पूर्णतः अशिक्षित नहीं कह सकते। हो सकता है उसकी शिक्षा का दायरा अलग हो, लेकिन आपकी नज़र में अगर कोई अशिक्षित भी है तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि अंग्रेजी नहीं बोलता, क्योंकि जाने अनजाने में ये हमारे एनवायरनमेंट में बिल्कुल बसी हुई है, तो हम अंग्रेजी बोलते ही हैं। लेकिन आज जो है हम अंग्रेजी सीखेंगे कि अंग्रेजी हमें कैसे बोलनी है, किस तरह से हम अंग्रेजी बोलते हैं। तो सबसे जो पहला हमारा पॉइंट है वो है ग्रामर। ग्रामर क्या है? ग्रामर का हिंदी अर्थ होता है व्याकरण। व्याकरण किसी भी भाषा को शुद्ध रूप में लिखना, बोलना व पढ़ना सिखाती है। ग्रामर जो है किसी भी भाषा को शुद्ध रूप में लिखना, पढ़ना व बोलना सिखाती है। English speaking व्याकरण से अलग क्यों है? अंग्रेजी बोलने में जब भी कोई बात करता है तो वो क्यों कहता है कि आप अभी व्याकरण के बारे में शुरुआत में मत सोचना? क्योंकि देखिए बोलचाल एक अलग चीज़ है और व्याकरण एक अलग चीज़ है। आप अपनी जिस भी भाषा में अपने दोस्त से बात करते हो वो बहुत अच्छे से आपको समझता है और उसी भाषा में आपको रिप्लाई देता है। अगर आप वहाँ व्याकरण के बारे में सोचने लग जाओगे तो आपकी जो बातचीत है वो इतने सही ढंग से नहीं हो पाएगी जितने सही ढंग से आप करते हो, क्योंकि आप जो है ना व्याकरण के बिना ही बोलते हो। व्याकरण जो है वो एक तरीके से एक फॉर्मल लैंग्वेज है और हम अपने, मैं ये नहीं कह रहा कि हम इनफॉर्मल में बोलते हैं, लेकिन हमारे बोलने का लहजा अपना सबका अलग-अलग है। बोलचाल में, English speaking में हम इतना ध्यान रखते हैं कि सामने वाले को हम जो बोल रहे हैं वो उसको समझ में आ जाए और जो वो हमें बोलता है वो हमें समझ में आ जाए। तो शुरुआत में आपको सिर्फ इतनी कोशिश करनी है, क्योंकि देखिए English speaking जो है पूरी की पूरी सेंस पे डिपेंड करती है। आपको बहुत से सेंटेंस ऐसे हैं जिनका कोई रूल नहीं है, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनका कोई नियम नहीं है, लेकिन फिर भी एक सेंस के अकॉर्डिंग आप बिल्कुल सही उन्हें बना सकते हो। क्योंकि English speaking में ना सेंटेंस जो बनाते हैं हम, उसमें ये नहीं देखते कि हम सेंटेंस व्याकरण के अकॉर्डिंग सही बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं। हम ये देखते हैं जो हम बात कहने चाह रहे हैं, जो हम बात कहना चाहते हैं वो ही बात दूसरे वाले तक पहुंच रही है नहीं, और जो बात दूसरे वाला कहना चाहता है वो हम समझ पा रहे हैं नहीं। स्पीकिंग का रोल हमारा इतना होता है। सो काइंड ऑफ सेंटेंस का जो पार्ट है ये मैंने सिर्फ इसलिए ले लिया है ताकि कोई ऐसा बच्चा हो कि नया बच्चा हो जो बिल्कुल ही इस चीज़ से परिचित ना हो तो थोड़ा सा मैं एक चीज़ बता दूं। असर्टिव सेंटेंस क्या होते हैं? असर्टिव सेंटेंस होते हैं वह सेंटेंस एक तरह से बिल्कुल साधारण वाक्य। जैसे मैं आपसे कहूँ हरी पत्र लिखता है और हरी पत्र नहीं लिखता है, तो ये क्या हुआ, बिल्कुल असर्टिव सेंटेंस है। बिल्कुल साधारण वाक्यों को असर्टिव सेंटेंस कहते हैं। इंट्रोगेटिव वाक्य क्या होते हैं? इन्हें यस नो टाइप वाले क्वेश्चन भी कहते हैं। प्रश्नवाचक वाक्य, ऐसे ऐसे प्रश्न जिनका उत्तर हाँ ना में दिया जा सकता है, उन्हें हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में देखो, आप इन्हें यस नो टाइप वाले ही मैं क्यों बता रहा हूँ, हालांकि और भी इंट्रोगेटिव टाइप होती हैं, लेकिन शुरुआत में आप समझिएगा इंट्रोगेटिव टाइप इस तरह के होते हैं। आ, क्या आप हरी हो? आप सिर्फ हाँ बोलकर या फिर ना बोलकर इसका जवाब पूरा दे सकते हो, तो इंट्रोगेटिव वाक्य होते हैं ये। तीसरा है इम्परेटिव वाक्य। इम्परेटिव वाक्य क्या होते हैं? इम्परेटिव वाक्य जो है एक तरह से आज्ञा सूचक वाक्यों को हम इम्परेटिव वाक्य कहते हैं। किस तरह के आज्ञा सूचक? जैसे कि ब्रिंग मी योर बुक, अपनी किताब यहाँ लाइए, अपने बड़ों का कहना मान लीजिए और एक गिलास पानी ला दीजिए। तो ये क्या हुआ? इम्परेटिव वाक्य होते हैं। एक्सक्लामेटरी सेंटेंस कौन से होते हैं? एक्सक्लामेटरी सेंटेंस होते हैं वह वाक्य जो हमारे हृदय की तीव्र भावनाओं को वाक्यों में प्रकट कर देते हैं, जैसे कि हे राम मैं बर्बाद हो गया। इस तरह के सेंटेंस जो होते हैं एक्सक्लामेटरी सेंटेंस होते हैं। ऑप्टेटिव सेंटेंस क्या होते हैं? ऑप्टेटिव सेंटेंस होते हैं आपके वे सेंटेंस जिसमें आप इच्छा सूचक वाक्य एक तरीके से इच्छा करते हैं, ईश्वर से किसी के लिए प्रार्थना करते हैं, इच्छा करते हैं कि भगवान करे उसकी आयु लंबी हो। और कंडीशनल सेंटेंस, हालांकि ये भी एक बहुत प्रचलित में है तो मैं इसे भी आपसे बता दूं, क्योंकि अंग्रेजी स्पीकिंग में हमें कंडीशनल सेंटेंस का बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। इसमें एक एक कंडीशन लगी होती है, जैसे यदि तुम वहाँ जाओगे तो मैं वहाँ नहीं जाऊँगा। तो इस तरह के क्या होते हैं, कंडीशनल सेंटेंस होते हैं। देखो बच्चों, अब जब आप अंग्रेजी सीखना चाहते हो तो सीखने का सबसे पहला नियम यही है कि आप सभी चीज़ों को बहुत ही ध्यान से, जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसे बहुत, प्रत्येक स्लाइड जो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रत्येक स्लाइड में बहुत कुछ बात मैं आपको बताने वाला हूँ और बहुत कुछ बात कहने वाला हूँ। सबसे पहले आता है पास्ट। हालांकि जो चल रहा है प्रेजेंट सबसे पहले हमें बात करनी चाहिए, लेकिन मैं बिल्कुल पास्ट से ही लेके चलता हूँ। पास्ट का मतलब होता है बच्चों भूतकाल। पास्ट का मतलब होता है भूतकाल, जो बीत गया उसे हम पास्ट कहते हैं। काल जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। कुछ लोगों का मानना है कि काल दो प्रकार के होते हैं और वो सही भी हैं, और मैं आगे भी आपको डिस्कस करूंगा कि वो ऐसा क्यों कहते हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल हम एक तरीके से उसी तरीके से चलेंगे जो हमें बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होने वाला है। पास्ट, पास्ट का मतलब होता है भूतकाल, जो बीत गया वो सब सेंटेंस हमारे भूतकाल में आते हैं। जो बीत गया वो सब हमारे सेंटेंस भूतकाल में आते हैं।
और इसके बाद आता है प्रेजेंट। प्रेजेंट क्या होता है? वर्तमान। जो भी सब कुछ चल रहा है, जो भी हम करते हैं, आदत जो हमारी है, ये सब जो है प्रेजेंट में आती हैं। इसके बाद है फ्यूचर। फ्यूचर का मतलब है भविष्य। फ्यूचर का मतलब है भविष्य। आपने अक्सर ऐसा सुना होगा कि जो पास्ट में हुआ उसे भूल जाओ, यानी कि पास्ट में कुछ गलत हुआ है आप उसे भूल नहीं पा रहे हो, तो ऐसा कहा जाता है कि पास्ट में जो हुआ उसे भूल जाओ। तो पास्ट जो बीत गया, प्रेजेंट जो चल रहा है और फ्यूचर जो चलेगा। आपने ऐसा भी अक्सर सुना होगा कि भविष्य में आप क्या करोगे, तो भविष्य का मतलब है आगे आप क्या करोगे। और अब देखिए, मैं आपसे एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अब जो यहाँ से जो सेशन है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब आप इसे बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। देखिए, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, हालांकि इनको डिफाइन करने वाले, इनको प्रदर्शित करने वाले और भी बहुत सारे शब्द हैं, लेकिन ये तीन मुख्य शब्द हैं जो इनकी एक तरह से मैं कह सकता हूँ इस परिवार का सबसे अहम हिस्सा हिस्सा ये है। इस परिवार की पहचान ही इनसे होती है। पास्ट जो है वो डिड, पास्ट की पहचान जो है वो डिड से होती है। डिड जो है जहां भी आपको दिख जाए, डिड से जो है शुरुआत हम डिड से ही करेंगे। पास्ट जो है हमारा वो डिड से डिनोट होता है। अगर कहीं आपको डिड लिखा हुआ दिख जाए तो आप समझ जाना कि कहीं ना कहीं ये बीते हुए समय की बात हो रही है। प्रेजेंट, प्रेजेंट के लिए जो हमारे प्रेजेंट की पहचान के लिए जो सबसे फेमस शब्द है वो है डू और डज। डू और डज जो है वो प्रेजेंट का सबसे अहम भाग है। प्रेजेंट मतलब प्रेजेंट की पहचान ही डू डज से होती है और फ्यूचर की पहचान ही विल शैल से होती है। अगर कहीं पे आपको विल दिख जाए तो आप समझ जाना कि ये फ्यूचर की बात होती है। अभी आप विल शैल के कन्फ्यूजन में मत होना, मैं आपसे बताऊंगा कि किस तरह से ये करने हैं। तो फाइनली एक बार और, डिड जहां भी आपको दिख जाए आप समझ जाना कि पास्ट की बात हो रही है। अगर कभी प्रेजेंट डू डज आपको कहीं दिख जाए तो आप समझ जाना कि प्रेजेंट की बात हो रही है। और विल शैल का मतलब है फ्यूचर। अगर कहीं विल शैल दिख जाए तो आप समझ जाना फ्यूचर। देखिए, मैं आपको इतना जोर देके क्यों बता रहा हूँ कि मैं आपसे बोलूँगा did you, did you read, तो आपको समझ जाना है कि सर बोल रहे हैं कुछ ना कुछ पास्ट के बारे में मैं पूछ रहा हूँ। अगर मैं आपसे कहूँ डू यू रीड, तो आपको समझ जाना है कि प्रेजेंट के बारे में मैं पूछ रहा हूँ। और विल से अगर मैं पूछता हूँ कुछ, विल से कुछ, will you go to school, क्या आप स्कूल जाओगे, तो आप समझ जाना कि फ्यूचर की बात कर रहे हैं। कभी भी जीवन में ये चीज़ आप गलत मत करना। डिड से पूछो तो आप भूतकाल में पहुंचना, डू से पूछो तो आप वर्तमान में पहुंचना, और विल से पूछो तो आप भविष्यकाल में पहुंचना। तो अब देखते हैं। देखिए, अभी तक हमने प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर की बात की है। अब मैं आपको एक इसके सेंटेंस बताना चाहता हूँ ये किस तरह के सेंटेंसेस में होते हैं। सबसे पहला, आई प्ले।
अगर मैं आपसे बोलूँ I play, तो I play का मतलब है मैं खेलता हूँ। I play का मतलब है मैं खेलता हूँ। और अगर मैं देखो मैं खेलता हूँ, एक तरीके से आपको वाक्य सुनने से ही एक चीज़ तो पता चलेगी ये प्रेजेंट का है, पास्ट का है, फ्यूचर का है। इसका प्रश्न कैसे बन सकता है? Do I play. Do I play का बच्चों जो मतलब होगा वो होगा क्या मैं खेलता हूँ। देखो ये है प्रश्न, ये है प्रश्न। प्रश्न जो आपसे पूछा जाएगा वो उसकी वर्ब से पूछा जाएगा। वर्ब भी दो प्रकार की होती है, एक होती है हेल्पिंग वर्ब, एक होती है मेन वर्ब। अभी हम उसके आगे चर्चा करेंगे कि हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब कौन-कौन सी होती हैं, अलग क्यों होती हैं और कैसे कैसे इनका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आप सिर्फ इतना समझिए कि do I play का मतलब है क्या मैं खेलता हूँ। अब यहीं पे मैं आपसे पूछ लूँ do you play, क्या तुम खेलते हो? I play, मैं खेलता हूँ। आपसे कोई देखो, आपसे कोई इस स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिएगा, do you, do you plus यहाँ आपसे वो वर्ब, do you go, क्या तुम जाते हो? आई गो, मैं जाता हूँ। Do you play, क्या तुम खेलते हो? I play, मैं खेलता हूँ। और अब देखो सेकंड हमने बात की किसकी, पास्ट की। पास्ट का जो सेंटेंस है वो आपसे पूछेगा did, did you play, did you play. Did you play से आप समझोगे कि देखो डिड आते ही एक चीज़ तो आपके बात दिमाग में क्लियर हो जानी चाहिए। Did you play का मतलब है क्या तुम खेले, क्या तुम खेलते थे, मतलब पास्ट की बात है। तो इसका आंसर हमें देना का I played, I played, I played. ये क्या हुआ? ये हुआ मैं खेला। क्या तुमने खेला? मैंने खेला। ये क्या है? ये है पास्ट की बात। यहाँ प्लेड ईडी क्यों लगाया ये भी हम आगे डिस्कस करेंगे। और फिलहाल आप इतना ध्यान में रख लीजिएगा कि पास्ट इंडेफिनिट did वाले पास्ट के जो पास्ट के साथ जो है ना फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग नहीं होगा, पास्ट के साथ सेकंड फॉर्म का प्रयोग होगा। देखिए यहाँ डिड का do, do का डिड किया हुआ है, यहाँ हमने वर्ब को ही सेकंड बना दिया है, तो इस तरह से। और थर्ड है हमारा will, will you, will you play, will you play. Will you play का मतलब है क्या तुम खेलोगे। विल आते ही साथ आपको समझ आना है फ्यूचर की बात है, तो I will play, I will play, I will play. ये मैं पूरा आपको दोबारा से समझाऊंगा। और अभी जो है हम इस स्ट्रक्चर की बात करेंगे परसों, कल मैं कॉन्टिन्यूस आपके पढ़ाने वाला हूँ। उसके बाद हम इसकी चर्चा दोबारा से करेंगे। ये तो मैं सिर्फ आपको इसलिए बता दिया क्योंकि ये स्लाइड में आ गया था तो मैंने आपको ये बता दिया, बाकी मैं आपको परसों इसका बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाऊंगा कि कैसे हम इसका यूज़ करते हैं। अभी आप फिलहाल इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट किसी भी वाक्य को बनाने के लिए एक तो सब्जेक्ट की ज़रूरत होती है, एक वर्ब की ज़रूरत होती है, एक ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट एक ऐसी चीज़ है कि हो तो भी ठीक है और नहीं हो तो भी ठीक है। बेसिकली हमें ज़रूरत तो पड़ती ही है, लेकिन बिना ऑब्जेक्ट के भी सेंटेंस बनते हैं और बनाए जाते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। सब्जेक्ट देखिए, आई प्ले, आई प्ले और यहाँ मान लीजिए ludo, I play ludo king, आजकल चल रहा है बहुत वो। I play ludo, I play ludo का क्या है, मैं खेलता हूँ, मैं लूडो खेलता हूँ। आई क्या हुआ इसमें सब्जेक्ट, प्ले क्या हुआ इसमें वर्ब, और लूडो क्या हुआ इसमें ऑब्जेक्ट। तो आपको सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जो आपको आज करनी है। आई और यहाँ पे आई के बाद कोई वर्ब, कोई भी वर्ब, अभी वर्ब की एक शीट मैं आपको आगे देने वाला हूँ। आई और वर्ब, आई ये वाला, आई गो मैं जाता हूँ, आई प्ले मैं खेलता हूँ, I read मैं पढ़ता हूँ, आई कम मैं आता हूँ, आई टेक बाथ मैं नहाता हूँ, I take food मैं खाना खाता हूँ, I take tea मैं चाय पीता हूँ, I read मैं पढ़ता हूँ, आई राइट मैं लिखता हूँ, आई सिंग मैं गाता हूँ। आई के साथ आप कोई एक वर्ब लगाओ और उससे कम से कम आपको एक भी सेंटेंस लिखना नहीं है, लेकिन कम से कम 10-20 सेंटेंस बोलने का प्रयास करो। देखिए अब मैं आपसे बताऊं, ऐसा मैं बहुत काफ़ी बार बोलूँगा, आई से, आई से, से क्या है, वर्ब है कहने की। आई से मैं कहता हूँ, आई से मैं कहता हूँ, ठीक है ना। I do मैं करता हूँ, I do मैं करता हूँ, ये क्या है वर्ब और ये क्या है सब्जेक्ट। ये बिना ऑब्जेक्ट के बनता है, इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो कोई दिक्कत भी नहीं है। अब आपको आज एक ही काम करना है, आई प्लस वर्ब। कम से कम आप 20 सेंटेंस अभी क्लास की ख़त्म होने के बाद आप बोल के देख लेना। जैसे कि देखो मैं आपसे बताता हूँ, I do मैं करता हूँ, I play मैं खेलता हूँ, आई गो मैं जाता हूँ, आई कम मैं आता हूँ, I play मैं खेलता हूँ, I read मैं पढ़ता हूँ, आई राइट मैं लिखता हूँ, I learn मैं याद करता हूँ, आई गो टू टेम्पल मैं मंदिर जाता हूँ। हालांकि वहीं से ही है, सिर्फ गो ही तक है, टू टेम्पल तो हमने अलग से जोड़ दिया है। आई गो मैं जाता हूँ, ठीक है ना। तो इस तरह से आप 10-20 सेंटेंस बोल के देख लीजिएगा। वर्ड की लिस्ट मैं अभी आपको आगे दे दूंगा। और आगे हम देखते हैं ये क्या है आगे। आगे जो है देखिए कॉन्टिन्यूस, ये वर्ड का मतलब ही है, आपने बचपन में गेम ज़रूर खेले होंगे, बचपन में तो खेले ही होंगे, मैं तो खैर अभी भी खेल लेता हूँ और आप भी खेलते होंगे।
गेम में एक वर्ड आता है, कभी हम जैसे बीच में हम छोड़ के जाने वाले होते हैं तो गेम में एक वर्ड आता है पॉज और कंटिन्यू। कंटिन्यूस का मतलब होता है जारी, जारी रखना, किसी भी काम को चलते रहने, जारी रहने या फिर उसके होते रहने का अगर वाक्य में दर्शाया जाएगा, बोध किया जाएगा तो वो कॉन्टिन्यूस के वाक्य होते हैं। आप एक चीज़ का ध्यान रखना, कॉन्टिन्यूस English में जब भी ये वर्ड आपको दिख जाए तो आप समझ जाना कि उसमें वर्ब की verb plus I N G, verb plus I N G, verb plus I N G form का यूज होगा। कॉन्टिन्यूस देखते ही साथ आप, मैं आपसे कहूँगी present continuous, past continuous, perfect continuous, future continuous या प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, मैं किसी भी तरह का सेंटेंस आपसे कहूँ कि इसका एक वाक्य बताओ और मैं उसमें कह दूँ आपसे, आपको उसमें एक वर्ड सुनाई दे जाए कॉन्टिन्यूस, आपको उसमें एक वर्ड सुनाई दे जाए कॉन्टिन्यूस, तो आपको क्या करना है, रहा है वाले सेंटेंसेस में बनते हैं। देखिए मैं आपको एक उदाहरण लेके बताता हूँ। मैं पढ़ रहा हूँ, कॉन्टिन्यूस क्या है, मैं पढ़ रहा हूँ, पढ़ने का कार्य जा रहा है। मैं पढ़ रहा था, पढ़ने का काम जारी था। मैं पढ़ रहा होऊँगा, तो ये क्या है, कॉन्टिन्यूस के वाक्य है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस क्या है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस कुछ नहीं है, कॉन्टिन्यूस का ही भाग है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में बस आप ध्यान रखना, जो कार्य लंबे समय से चल रहा था, ये जो कार्य लंबे समय से चल रहा है, या जो कार्य लंबे समय तक चल रहा होगा, वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में आ जाते हैं। कॉन्टिन्यूस में जो काम चल रहा है, चल रहा था या चल रहा होगा, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में वही काम लंबे समय से, इसमें लंबा समय वो जुड़ जाता है, बहुत देर से वो कार्य हो रहा होता है। इसकी भी हम क्या है, कल कॉन्टिन्यूस पे हम पूरी बात करेंगे। बारह टेंस जो होते हैं, टेंस के जो रूप होते हैं, प्रत्येक के चार चार भेद होते हैं इनके, उन सब की हम कल बात करेंगे। और कॉन्टिन्यूस से रिलेटेड सारे के सारे छः हैं, छः के छः हम कल डिस्कस करेंगे, तो ज़्यादा इसके बारे में आज बात नहीं करूँगा। लेकिन मैंने आपको बता दिया है कॉन्टिन्यूस का मतलब ही क्या होता है। कॉन्टिन्यूस का मतलब होता है जारी रखना कार्य को। जहाँ भी आपको कॉन्टिन्यूस दिख जाए आप समझ जाना कार्य की जारी रहने की बात होगी। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस दिख जाए तो कार्य की जारी रहने की बात तो होगी ही होगी, साथ साथ लंबे समय भी उसमें जुड़ा हुआ होगा। जैसे मैं आपसे देखियो, एक मैं कार्य कर रहा हूँ और मैं तीन महीनों से कार्य कर रहा हूँ, ठीक है ना, तो ये क्या है, एक है कॉन्टिन्यूस का, एक है परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का। आगे चलते हैं और इसी के साथ साथ अब देखिए ये जो हैं कुछ सब्जेक्ट्स प्रोनाउन हैं जो अब बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। प्रोनाउंस क्या होते हैं, प्रोनाउन क्या होते हैं, प्रोनाउन की मैं बात करूंगा। प्रोनाउन क्या होते हैं, सबसे पहले तो आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, प्रोनाउन जो हैं एक तरह से संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द होते हैं, नाउन के स्थान पर आने वाले शब्द होते हैं प्रोनाउन, इसीलिए इन्हें प्रो प्लस नाउन कहते हैं। जैसे कि मैं आपसे कहूँ my name is Deepanshu Verma, my name is Deepanshu Verma, है ना। आई, आई क्या है, आई क्या है? प्रोनाउन। आई क्या है? प्रोनाउन। और यू क्या है? ये भी प्रोनाउन है। और ही she it ये भी क्या है? प्रोनाउन है। तो प्रोनाउन कैसे कैसे होते हैं मैं आपसे अभी आपसे बताता हूँ। सबसे पहले देखिए आई और वी जो हमारे फर्स्ट पर्सन होता है, आई और वी। आई का मतलब होता है मैं, आई का मतलब होता है मैं, और वी का मतलब होता है हम, वी का मतलब होता है हम, यू का मतलब होता है तुम, और यू का मतलब होता है तुम। अब देखिए तुम सिंगुलर में भी आया है, प्लूरल में भी आया है। सिंगुलर का मतलब है एक वचन, जो चीज़ एक है। प्लूरल का मतलब है बहुवचन, जो चीज़ दो हैं या फिर दो से अधिक हैं। देखिए तुम हम किसी एक पर्सन को भी कहते हैं, किसी एक व्यक्ति को भी हम तुम कह देते हैं कि तुम यहाँ आओ, एक को भी कह देते हैं, और तुम यहाँ आओ, तुम हम दो या दो से अधिक को भी कह देते हैं। तो ये प्लूरल भी होता है और सिंगुलर भी होता है। हमें सेंस के अकॉर्डिंग ही ये पता चल जाता है कि ये सिंगुलर है, प्लूरल है। बाकी इसके साथ जो वर्ब यूज़ होगी वो प्लूरल वाली होती है, इसीलिए बोला जाता है आर यू प्लेइंग। आर क्या है? बहुवचन है। चलो वो अब हम आगे टेंस में इसकी दोबारा से बात करेंगे। अभी मैं इसके बारे में सिर्फ थोड़ा थोड़ा सा बता रहा हूँ। आज मैं सिर्फ आपको रूबरू करा रहा हूँ उन सब चीज़ से जो जो क्या है ज़रूरी है। थर्ड पर्सन क्या होते हैं हमारे? He she it they. He she it, he होता है सिंगुलर लड़के के लिए, शी होता है एक वचन लड़की के लिए, इट होता है न्यूट्रल जेंडर, जैसे कि निर्जीव चीज़ों के लिए भी होता है और छोटी जीवों के लिए भी इट का यूज़ हम कर लेते हैं। दे क्या है? प्लूरल। दे का मतलब होता है वे, दे का मतलब होता है वे। तो ये जो सब्जेक्ट प्रोनाउन है ये कैसे कैसे यूज़ होंगे, क्या होंगे, इनकी हम दोबारा बात करेंगे। आज सिर्फ ये स्लाइड में आया तो मैंने आपको एक रूबरू इनसे करा दिया ये होते क्या हैं। फर्स्ट पर्सन याद रखना, फर्स्ट पर्सन जो होता है आई और वी होता है, सेकंड पर्सन यू होता है, और third person he she it they होता है। फर्स्ट पर्सन आई और वी, सेकंड पर्सन यू और third person he she it they, ठीक है ना, ये आप याद रखना। फर्स्ट पर्सन का मतलब है बिल्कुल मुख्य आदमी। अब मैं आपसे कहूँ, आप मान लीजिए आप अपनी किसी आप अपनी किसी दोस्त से बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आप हुए फर्स्ट पर्सन, दोस्त हुई सेकंड पर्सन, और सपोज कीजिए उसके पिताजी वगैरह कोई आ जाता है तो वो हुआ थर्ड पर्सन, ठीक है ना, ऐसे आप समझ लीजिए। बाकी आगे हम इसकी बात करेंगे। अब देखिए ये ये क्या है, एक तरीके से आप इसमें थोड़ा आज क्या है इसमें देखो, इज आर एम जो है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के हेल्पिंग वर्ब्स हैं। आप इसमें क्या कीजिएगा, I am, देखिए I am player, मैं खिलाड़ी हूँ, यू आर प्लेयर, तुम खिलाड़ी हो। देखो यहाँ आप इसे एक बार भर के देख लीजिएगा, थोड़ा अपनी एक समझ से इस एक्सरसाइज को कीजिए, ये बिल्कुल बेसिक है। अगर आपसे भरी जाती है तो ठीक है, नहीं तो मैं अगली क्लास में इसे भर के बताऊंगा कैसे भरनी है। देखिए अब आप इसमें मैं आपसे कहूँगा, यहाँ तो आप अपना नाम लिख लीजिएगा, यहाँ तो आप अपना नाम लिख लीजिएगा। यू आर, यू आर मैं आपको एक वर्ब दे रहा हूँ, यहाँ प्लेइंग लगाना है आपको, प्लेइंग, यहाँ आपको लिखना है प्लेइंग। You are playing, तुम खेल रहे हो। ही इज़ प्लेइंग, वह खेल रहा है। अब आपको सब जगह प्लेइंग भरना है, यहाँ भी playing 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 playing, यहाँ पे सब आप प्लेइंग भर के देखिएगा और देखिए क्या उसका अर्थ निकलता है। यू आर प्लेइंग, तुम खेल रहे हो। ही इज़ प्लेइंग, वह खेल रहा है। शी इज़ प्लेइंग, वह खेल रही है। इट इज़ प्लेइंग मत लगाओ, इट इज़ रेनिंग लगा लो, वर्षा हो रही है, ठीक है ना, क्योंकि इट इज़ रेनिंग आप लगा लीजिएगा। इट यहाँ क्यों यूज़ किया इसके बारे में भी हम बात करेंगे। देखो एक तरीके से निर्जीव और न्यूट्रल जेंडर के लिए इट का प्रयोग होता है, और बारिश क्या है एक तरीके से इसका कोई अपना सब्जेक्ट तो है नहीं, तो इस तरह की चीज़ों के साथ हम इट का प्रयोग कर लेते हैं। वी आर प्लेइंग, हम खेल रहे हैं। यू आर प्लेइंग, तुम खेल रहे हो। दे आर प्लेइंग, वे खेल रहे हैं। I am not playing, मैं नहीं खेल रहा। यू आर नॉट प्लेइंग, तुम नहीं खेल रहे। ही इज़ नॉट प्लेइंग, वह नहीं खेल रहा। शी इज़ नॉट प्लेइंग, वह नहीं खेल रही। इट इज़ नॉट रेनिंग, बारिश नहीं हो रही। वी आर नॉट प्लेइंग, हम नहीं खेल रहे। यू आर नॉट प्लेइंग, तुम नहीं खेल रहे। दे आर नॉट प्लेइंग, वे नहीं खेल रहे। अब देखिएगा यहाँ जो मैं आपसे वहाँ बताता, I am playing, I am playing, I am playing क्या है? I am playing, क्या मैं खेल रहा हूँ? देखो I am playing, I am playing, I am playing का क्या मतलब है? मैं खेल रहा हूँ। एम आई प्लेइंग, क्या मैं खेल रहा हूँ? जब भी हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से आगे आ जाती है तो वह प्रश्न बन जाता है। अब आप यहाँ ध्यान से देखिएगा, यू आर प्लेइंग, तुम खेल रहे हो। आर यू, क्या तुम, यू आर तुम, आर यू क्या तुम, आर यू आर प्लेइंग, क्या तुम खेल रहे हो। आर यू प्लेइंग, क्या तुम खेल रहे हो। यू आर प्लेइंग, तुम खेल रहे हो। आर यू प्लेइंग, क्या तुम खेल रहे हो। ही इज़ प्लेइंग, वह खेल रहा है। इज़ ही प्लेइंग, क्या वह खेल रहा है, ठीक है ना। तो ये सब्जेक्ट बन जाता है। एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान से, मैंने आपसे इसीलिए कहा था कि मुझे बिल्कुल ध्यान से सुनना, क्योंकि देखिए क्या है ना, मैं लिखने पे और बच्चों से नोट कराने पे बहुत कम विश्वास करता हूँ, बोलने पे और बच्चों से बुलवाने में और उन्हें समझाने में ज़्यादा विश्वास रखता हूँ। तो मैं आपसे बोलूँगा ज़्यादा और आपको भी बोलना ही है। आप इसे बहुत ज़्यादा लिखें मत, क्योंकि आप लिखने के चक्कर में इसलिए मत लगिए। लिखने के लिए तो आप English speaking की या फिर English की कोई भी बुक ले लो, आपको बहुत सारा मटेरियल उसमें लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन समझना आपको ही है। अगर आप नहीं समझोगे तो सौ किताबें भी बेकार हैं, अगर आप समझ लोगे तो आपकी समझ से एक हज़ार किताबें भी बनाई जा सकती हैं। तो समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं आपसे एक चीज़ यहीं से ही एक चीज़ और बताना चाहूँगा, हमारे जो प्राचीन काल के जो गुरुकुल हुआ करते थे, प्राचीन काल के जो हमारे गुरुकुल हुआ करते थे, उसमें क्या है, बच्चों को बहुत ज़्यादा चीज़ें लिखवाई नहीं जाती थी। वहाँ ऐसा नहीं है कि हर सब्जेक्ट की तीन तीन कॉपी बनवा रहे हैं और बच्चों को सिर्फ लिखने में ही व्यस्त कर रखा है। मैं भी देखता हूँ कि मेरा भी एक भांजा है तो उसको जो है बहुत ज़्यादा लिखने का कार्य वो देते हैं स्कूल वाले, वो तीन तीन चार चार घंटे राइटिंग करता है। मैं ये नहीं कह रहा कि लिखना नहीं चाहिए, बच्चा है तो लिखना भी उसे चाहिए, लेकिन कुछ दिन कुछ समय के लिए दिन में एक घंटा लिख ले, क्योंकि अभी उसे लिखना नहीं आता है। लेकिन ऐसा तो नहीं है कि पढ़ाई का मतलब सिर्फ लिखना ही रह गया है। और बहुत से बच्चों को मैं देखता हूँ कि वो लिखने पे बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, हर चीज़ को लिखते हैं। इनकी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी। इसके नोट्स, नोट्स बनाने का भी तरीका होता है। हर चीज़ मत लिखिए, जितना मैं बोलूँगा आप कभी ज़िंदगी में लिख भी नहीं पाओगे इतना, क्योंकि देखिए सब चीज़ नहीं लिखी जा सकती। आप सिर्फ अगर समझ लीजिए, आप उसे फिर अपनी भाषा में एक बार बोल लीजिए मुँह से, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अब हम आते हैं, ये देखिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। इस, ये आज आपका वर्क भी है, बी प्लस एडजेक्टिव। बी, बी का मतलब है बनो या रहो, बी का मतलब है बनो, बी का मतलब है बनो। बी ब्रेव, बी का मतलब है बनो या रहो। देखिए अब बिल्कुल ध्यान से, बी, बी पॉजिटिव, सकारात्मक रहिए, सकारात्मक रहो, सकारात्मक, सकारात्मक रहना। अब देखिए बी स्मार्ट, आप बी बोलो, बी के बाद कोई एक एडजेक्टिव बोलो और आपका जो सेंस है वो इस तरह से निकलेगी, बी स्मार्ट, होशियार बनो, बी वाइज, समझदार बनो, बी ब्रेव, बहादुर बनो, बी गुड, अच्छे बनो, बी अलर्ट, सतर्क रहिए, बी पॉजिटिव, सकारात्मक रहिए, बी न्यूट्रल, स्वाभाविक रहिए, बी क्लेवर, चालाक बनिए। अब देखिए एक बहुत ही एक छोटी सी चीज़ मैं आपसे बताना चाहता हूँ। बी का मतलब कभी बनो आ रहा है, कभी रहो आ रहा है। देखिए English में जो है ना, मैं आपसे पहले भी बता चुका हूँ, बहुत ज़्यादा सेंस पे डिपेंड करती है English speaking तो ख़ास तौर पे। English विषय भी देखो, कोई भी विषय, मैं तो तीन चार विषयों का पे मेरा जो इंटरेस्ट है और मैं दो विषय तो पढ़ाता ही हूँ। तो मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि किसी भी सब्जेक्ट को जब हम डेप्थ में जाने लगते हैं ना, जब हम बहुत ज़्यादा उसके बारे में जानने लगते हैं, तो वहाँ पे उसके रूल सब खत्म हो जाते हैं, सिर्फ एक सेंस बचती है व्यक्ति की। जो वो इतने दिनों तक सीखा हुआ होता है ना, उसी सेंस के अकॉर्डिंग वो बता देता है कि यहाँ क्या होगा, क्या आएगा, क्या चीज़ सही है। तो वो सेंस आपको बनानी है। अब आप एक चीज़ बिल्कुल ध्यान से देखिए, बी स्मार्ट, होशियार बनो, बी वाइज, समझदार बनो, बी ब्रेव, बहादुर बनो, बी गुड, अच्छे बनो, है ना। बी अलर्ट, सतर्क रहिए। बी पॉजिटिव, सकारात्मक रहिए। बी नेचुरल, स्वाभाविक बने। बी क्लेवर, चालाक बने। अब देखिए ये जो है, ये चीज़, ऐसी चीज़ आप नोट कर लो, ये कोई दिक्कत नहीं है, वो भी क्लास के बाद। क्लास के बीच में कभी नोट मत करना जीवन में। मेरी क्लास आपको, अगर आप नोट बना रहे हो तो एक बार आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, शुरुआत में तो नोट्स कभी मत बनाइएगा। सेकंड टाइम अगर आपको नोट्स बनानी है, बनानी है तो दोबारा वीडियो को देखिए और तब आप उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ लिखिए और सिर्फ उसकी हेडिंग लिखिए और उसे बोल दीजिए, ज़्यादा उसके बारे में मत लिखिए। बी प्लस एडजेक्टिव, तो आज आपको क्या करना है, एडजेक्टिव बी के साथ एडजेक्टिव रख के बोलने हैं। जैसे कि बी वाइज, समझदार बनो, बी गुड, अच्छे बनो। कोई कोई तो बोल देता है बी बैड, बुरे बनो, बिकॉज वर्ल्ड इज़ बैड, क्योंकि संसार बुरा है। हमारी ऐसी धारणा नहीं है, लेकिन कुछ भी बोल सकते हैं, बशर्ते बी के साथ एक एडजेक्टिव होना चाहिए। बी के साथ एडजेक्टिव रहेगा। देखो बी ब्रेव, अब देखो बहादुर बनो या बहादुर रहो, जो बहादुर रहता है वो बहादुर बन तो गया होता ही है, और जो बहादुर बनेगा वो बहादुर रहेगा भी। तो देखिए सेंस के हिसाब से रहो, बनिए, रहना। कोई कोई से अपनी भाषा में ऐसे ही बोल सकता है। बी ब्रेव, बहादुर रहना, बहादुर रहना भी कोई से बोल सकता है। बी ब्रेव, बहादुर बनना, बहादुर बनो, बहादुर रहो। तो ये क्या है, ये सेंस पे हम अपनी सेंस के हिसाब से कुछ भी बोल सकते हैं जो सामने वाले को समझ आए, लेकिन उसका अर्थ नहीं बदलना चाहिए। बस इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। और आगे जो है ये है हमारा don't be plus adjective. Don't be sad, दुखी मत हो। डोंट बी बैड, बुरे मत बनो। डोंट बी क्रेजी, पागल मत बनो। डोंट बी नोटी, शरारती मत बनो। डोंट बी हीरो, नायक मत बनो। नायक हीरो को बोलते हैं नायक, जिसे आप हीरो बोलते हो नायक। नायक होता है वो व्यक्ति जिसमें बहुत ही सारी क्वालिटी हो, बहुत ही सारी विशेषताएं हों, जो हर काम को करने में सक्षम हो, उसे हम नायक बोलते हैं। तभी तो हीरो जो है हर चीज़ करने में अंत में वो फिल्म के अंत में वो सफल ही हो जाता है। और वो तो नकली का हीरो है, लेकिन आप असली के हीरो हो। आपकी ज़िंदगी एक फ़िल्म सी चल रही है और आप उसके हीरो हो, तो आपकी कहानी पूरी आपके हाथ में ही है। और अंत में वो हीरो तो कई बार फिल्मों का अंत बुरा भी हो जाता है, लेकिन हमारी जो फिल्म है उसके हीरो आप हो और आप बहुत ही एक अच्छे नायक हो, सुपर हीरो हो आप। तो हर चीज़ को बहुत ही अच्छे से कीजिए और आप करते भी होंगे, तो आप एक हीरो हो। You are hero, you are hero, तुम हीरो हो। डोंट बी स्टबन, जिद्दी मत बनो। अब देखिए don't be mad, don't be crazy, don't be डोंट बी स्मार्ट, होशियार मत बनो। एक एग्जाम्पल होता है be smart but don't be over smart. Be smart बहादुर रहो, बट लेकिन डोंट बी मत बनो, ओवर स्मार्ट ज़्यादा मत बनो। Be smart but don't be over smart, बनो तो लेकिन ज़्यादा मत बनो। ये कभी-कभी ऐसी सिचुएशन में हम बोल सकते हैं जैसे कोई व्यक्ति है वो बहुत ज़्यादा अपने आप को स्मार्ट समझता है और हमें चालाकी दिखाने का प्रयास करता है, हम वहाँ बोल सकते हैं be smart but don't be over smart. तो आज ये क्लास जो है लगभग लगभग ख़त्म ही है, लेकिन इससे पहले मैं पार्ट ऑफ स्पीच, हालांकि आप जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी मैं एक तरीके से आपसे बताना चाहता हूँ क्योंकि हो सकता है कुछ बच्चों को थोड़ा ना पता चले। और सिर्फ मैं आपको इनके बारे में इतना ही बताऊंगा कि कभी सेंटेंस में मुझे बताना पड़े कि ये देखो मैं वर्ब का यूज़ कर रहा हूँ, तो आपको ये ना सोचना पड़े कि वर्ब होता क्या है। मैं कभी कहूँ एडजेक्टिव का यूज़ कर रहा हूँ तो आपको ना सोचना पड़े कि एडजेक्टिव क्या होता है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला नाउन। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को नाउन कहते हैं। किसी व्यक्ति का नाम, किसी स्थान का नाम, किसी जगह का नाम, किसी बिल्डिंग का नाम, कोई भी ऐसी चीज़ जिसे आप छू सकते हो, देख सकते हो, महसूस कर सकते हो, वो एक नाउन होती है, ठीक है ना। जैसे कि मोहन, मोहन एक किताब पढ़ता है तो इसमें किताब और मोहन क्या है, नाउन है। प्रोनाउन क्या होता है? प्रोनाउन जो है एक तरह से नाउन के स्थान पे आने वाले शब्द होते हैं। एक तरह से हम कह सकते हैं नाउन की रिपीटिशन, नाउन के बार बार आने को कम करने के लिए हम प्रोनाउन का इस्तेमाल कर देते हैं। जैसे कि मैं आपसे कहूँ he is a farmer and Ram is a farmer, Ram एक किसान है, ही इज़ गुड, वह अच्छा है। ही क्या है, राम के लिए आया, तो ये क्या है, बार बार राम न लेके ही हम कह देंगे। ही क्या है, प्रोनाउन है। I, my, mine, we, me, we, our, us, you, your, he, his, him, ये सब क्या है, प्रोनाउन है। तो प्रोनाउन बस आप एक तरीके से ऐसा समझ लीजिए, नाउन के स्थान पर आने वाले शब्द जो होते हैं वो प्रोनाउन कहलाते हैं। इसे प्रो प्लस नाउन इसीलिए कहा जाता है। वर्ब क्या होती हैं? वर्ब एक तरीके से होती हैं सेइंग वर्ड, सब्जेक्ट के विषय में जो कुछ भी कहती हैं वो वर्ब ही कहती हैं। और वर्ब बेसिकली नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा वर्ब में पीछे बाद में ना आता है। हंसना, बोलना, हंस, खाना, रहना, पढ़ना, लिखना, ये सब क्या होती हैं, वर्ब्स होती हैं, जो जिसमें कार्य को, कार्य का होना दर्शाया जाता है। एक्शन वर्ब भी हैं हम बोलते हैं। और इसके बाद एडजेक्टिव, विशेषता बताने वाले। राम इज गुड, गुड अच्छाई, तो गुड क्या है इसमें, एडजेक्टिव है। राम इज वेरी गुड, तो इसमें गुड अच्छा है, लेकिन वेरी क्या है इसमें, एडवर्ब। जो विशेषता की भी विशेषता बताता हो। ही इज़ वेरी ब्यूटीफुल, वो sorry she is very beautiful, she बोल देते हैं, है ना, ही तो थोड़ा ऐसा लगेगा कि पता नहीं है भी नहीं, शी बोल देते हैं। She is very beautiful, she is very beautiful का मतलब क्या है, वह बहुत सुंदर लड़की है। तो ब्यूटीफुल सुंदर तो उसकी विशेषता है, लेकिन सुंदर भी बहुत है वो, तो ये क्या है उसका एडवर्ब। विशेषता की भी विशेषता एडवर्ब बताता है। प्रीपोजिशन क्या होता है?
एक तरीके से ये गवर्निंग वर्ड है। यह शब्द किसी नाउन या प्रोनाउन के पूर्व आकर उसका संबंध अन्य वाक्यों से कराता है, है ना। ये किसी शब्द के बीच में आकर उसका वाक्य अन्य शब्दों से कराता है। इन, इनटू, ऑन, अपॉन, ये आपने बहुत सारे सुने होंगे, बिटवीन, बिहाइंड, फ्रॉम, अमंग। तो देखिए जैसे कि मैं आपसे कहूँ कि इन, इन मिठाइयों को, इन मिठाइयों को इन बच्चों में बांट दो, तो जो है अमंग एक प्रीपोजिशन है। बाकी थोड़ा-थोड़ा हम इनके बारे में बाद में बात करेंगे, अभी तो मैं एक तरीके से बता रहा हूँ सिर्फ ये होती क्या है, आपने बिल्कुल ही, ताकि बिल्कुल ही आपको नया सा ना महसूस हो। कंजक्शन क्या होता है? यह एक कनेक्टिंग वर्ड है, ये तो नाम से ही दिख रहा है। कनेक्शन, कंजक्शन का मतलब है कनेक्टर, जो दो वाक्यों को जोड़ता है। इंटरजेक्शन क्या होता है? इंटरजेक्शन होता है जिसमें एक तरीके से वही हैं ऐसे शब्द जो बहुत ज़्यादा हृदय की खुशी या दुख को प्रकट करते हैं, इन्हें इंटरजेक्शन बोलते हैं। जैसे कि एलस, एलस का मतलब होता है दुख, एलस का मतलब होता है दुख। What a, what a handsome husband you are, what a handsome husband you are, तुम कितने सुंदर पति हो। इस तरह से जो है कितने, what a, bravo, hurray, ये क्या होते हैं? इंटरजेक्शन होते हैं। सो, आज की क्लास मैं समझता हूँ कि आपको समझ आई होगी। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट या कोई भी चीज़ ऐसी है जो आपको समझ नहीं आई है, डोंट बी पे आज आपको सेंटेंस बना के देखने हैं, सिर्फ बोल के देखने हैं। और अंत में मैं सिर्फ यही कह-, कहना चाहूँगा कि थैंक्स फॉर वॉचिंग और don't be sad with failure in beginning, rather learn something from them. शुरुआत में किसी भी असफलताओं से घबराओ मत, बल्कि उनसे कुछ सीखिए। अब देखिए पहली क्लास मुझे बनाने में बहुत दिक्कतें आई हैं, बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें मुझे पहली क्लास बनाने में इसलिए महसूस हुई हैं क्योंकि डायरेक्ट ऑफलाइन से ऑनलाइन में मुझे ना काफ़ी चीज़ें बिल्कुल ऑनलाइन का इतना नहीं पता था कि इतना टफ मेरे लिए होने वाला है। क्योंकि ये जो डिज़ाइनिंग वगैरह है, अभी क्या है लॉकडाउन की वजह से कोई साथ में भी नहीं है, तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें आई हैं। लेकिन एक चीज़ तो पक्की है कि कोई भी व्यक्ति बिना असफलताओं के कभी कामयाब नहीं हुआ है, बल्कि असफलता तो हमारी सफलता का शुद्ध रूप होती है। तो शुरुआत में असफलताओं से घबराना नहीं है और उनसे कुछ सीखने की ज़रूरत है। सो, फिर भी आपकी कोई बात है, अभी मुझे पता है मैं अभी अपना वो उस तरह से नहीं ऑनलाइन में दे पा रहा हूँ जिस तरह से मैं पढ़ाता हूँ, लेकिन फिर भी मैंने एक प्रयास किया है और उस प्रयास के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया है। और कल जो है हम कॉन्टीन्यूस टेंस हम पढ़ेंगे और कल की क्लास मैं समय से डाल दूंगा। अब आपको डेली क्लासेस की मिलती रहेंगे। फिर भी आपको कोई डाउट बचा है, कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है मुझसे, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में उसे डालिए और बताइए कि क्या आपको प्रॉब्लम है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। It was the class for today. Rest of the thing we will discuss tomorrow. Have a good time. Bye bye. जय हिंद।